नमस्कार, मैं हूं प्रमिला दीक्षित। नाइजर अफ्रीकी महाद्वीप के नक्शे पर एक छोटा सा देश जिसका नाम शायद ही किसी ने सुना हो। इसका नाम यहाँ बहने वाली नाइजर नदी के नाम पर पड़ा। दुनिया के सबसे गरीब देशों में से एक नाइजर खनिज संपदा से भरपूर है। यहाँ यूरेनियम के सबसे बड़े भंडार हैं जिन पर पूरी दुनिया की नजर है। अफ्रीका महाद्वीप को लेकर कहा जाता है कि चीन यहाँ कब्जे की तैयारी कर रहा है। अफ्रीकी देशों को भारी कर्ज देकर चीन उन्हें गुलाम बनाना चाहता है, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल उलट है, क्योंकि अफ्रीकी देशों पर जितना प्रभाव रूस का है उतना किसी और मुल्क का नहीं, यहाँ तक कि अमेरिका का भी नहीं। नाइजर में रूस की ताकत की झलक सैन्य तख्तापलट के बाद देखने को मिली, जब लोग फ्रांस मुर्दाबाद और पुतिन जिंदाबाद के नारे लगाते हुए देखे गए। नाइजर में बीते महीने तख्तापलट के बाद हजारों प्रदर्शनकारियों को रूसी झंडे लहराते हुए देखा गया। हर कोई ये देखकर हैरान था कि रूस से हजारों मील दूर इस मुल्क में रूस का झंडा क्यों लहराया जा रहा है। सबसे ज्यादा हैरत की बात तो फ्रांस और अमेरिकी नेतृत्व वाले पश्चिमी देशों के गठबंधन को हुई, क्योंकि ऐसी ही एक घटना उन्हें बीते साल नाइजर के पड़ोसी देश माली में देखने को मिली थी। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर अफ्रीकी देशों में तख्तापलट की ये घटनाएं क्यों हो रही हैं। इसकी वजह यह है कि अफ्रीका के ये देश बेहद गरीब हैं। यहाँ का मानव विकास सूचकांक काफी कम है, जिसकी वजह से देश आसानी से पश्चिम के प्रभाव में आ जाते हैं। इनमें से ज्यादातर देशों में तानाशाही है या फिर सेना का राज। साहेल क्षेत्र में मौजूद नाइजर में जिस तरह से तख्तापलट हुआ है, वैसे ही कुछ इस क्षेत्र के चार और देशों में भी हुआ। इन देशों में पश्चिमी मुल्कों की समर्थक सरकारों को सत्ता से बेदखल कर देश की कमान मिलिट्री जुंटा को सौंपी गई। जुंटा से मतलब सेना के उस धड़े से है जो रूस के साथ करीबी संबंध रखता है। एक तरह से देखा जाए तो यहाँ सैन्य तख्तापलट रूस के प्रभुत्व की वजह से हुआ है। उधर अफ्रीकी महाद्वीप में Economic Community of West African States यानी ECOWAS लोकतंत्र स्थापित करना चाहता है। इस संगठन का मानना है कि लोकतंत्र के जरिए ही अफ्रीकी देशों की तरक्की हो सकती है। इसके लिए सैन्य शासन को उखाड़ फेंकना होगा। जैसे ही नाइजर में सैन्य तख्तापलट हुआ, ECOWAS ने नाइजर पर आर्थिक प्रतिबंध लगा दिए। विदेशी मदद को भी रोक लिया गया। संगठन का नेतृत्व कर रहे नाइजीरिया ने बिजली सप्लाई बंद कर दी, जिसके चलते नाइजर के 90% इलाके अंधेरे में डूब गए। साथ ही नाइजर के सेना प्रमुख को ये चेतावनी भी दी गई कि देश की कमान mohamed bazoum को वापस सौंप दे, नहीं तो सैन्य कार्रवाई के लिए तैयार रहे।
हालांकि इस बीच रूस अप्रत्यक्ष तौर पर नाइजर की मदद के लिए सामने आया है। रूस की प्राइवेट आर्मी वैगनर नाइजर के सैन्य शासन के समर्थन में खड़ी है। दरअसल Wagner Army अफ्रीका में रूस का सबसे बड़ा खिलाड़ी है। बीते चार पांच सालों में वैगनर ग्रुप के हजारों लड़ाकों को अफ्रीका के अलग-अलग देशों में तैनात किया गया है। नाइजर के साथ-साथ वैगनर लड़ाके माली, बुर्किना फासो में भी तैनात किए गए हैं, जो वहां की मिलिट्री जुंटा सरकार की सत्ता पर पकड़ को मजबूत रखने में उनकी मदद करते हैं। इसके अलावा Sudan, Libya, Central African Republic जैसे देशों में वैगनर लड़ाके आईएस के आतंकियों से लड़ रहे हैं। साथ ही रूस इन मुल्कों को भारी संख्या में हथियारों की सप्लाई कर रहा है। कुल मिलाकर वैगनर ग्रुप के जरिए रूस अफ्रीकी महाद्वीप पर अपना सिक्का जमाना चाहता है। यूक्रेन युद्ध की वजह से दुनिया भर में अलग थलग पड़ा रूस एशिया और अफ्रीका के ज्यादा से ज्यादा देशों का समर्थन हासिल करना चाहता है। लेकिन ज्यादातर अफ्रीकी देशों में पश्चिम समर्थित सरकारें हैं। इसके बावजूद इन देशों के आर्थिक हालात ठीक नहीं हैं। इन देशों की जनता रूस की मदद से अपने हालात बेहतर बनाना चाहती है। शायद यही वजह है कि नाइजर में प्रदर्शन के दौरान रूस के झंडे लहराते हुए देखे गए। लेकिन रूस इन देशों की मदद मुफ्त में नहीं कर रहा है, इसकी कीमत भी वसूल कर रहा है। दरअसल रूस की नज़र इन अफ्रीकी देशों के प्राकृतिक संसाधनों पर है। आपको बता दें कि नाइजर में यूरेनियम के बड़े भंडार हैं जिन पर रूस कब्जा करना चाहता है। इसके अलावा रूस की नज़र इन देशों की सोने और हीरे की खदानों पर भी है। इसलिए वैगनर ग्रुप इन देशों की सैन्य सरकारों को सुरक्षा के बदले खनिज संसाधनों पर कब्जा जमाना चाहता है और अभी कब्जा जमाए भी हुए हैं। आने वाले दिनों में अफ्रीका उभरता हुआ बाजार है, इसलिए रूस इन देशों के साथ व्यापार में भी दिलचस्पी दिखा रहा है। लेकिन जब तक ये देश पश्चिम के प्रभाव में है, ऐसा संभव होता नहीं दिख रहा। इसलिए रूस को जैसे ही मौका मिलता है वो सैन्य तख्ता पलट का समर्थन करने पहुंच जाता है।